Hello Good Morning Views आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही ज्यादा सिंपल रेस्पी जो की मुंगी मस्री की डाल है जिसे की हम पीली डाल भी कह देते हैं और ये अकसर हमारे घर पे आम ही ये हम डाल बनाते हैं कम से कम नहीं तो एक हफ़ते में एक पर ये डाल जरूर बनती है तो शुरू करते हैं इसे बनाना और हमने ये मुंगी मस्री की डाल बनाने के लिए हमने ये मुंगी जो की स्प्लिट मुंगी है और जो स्प्लिट हमारा जो ये आप देख सकते हो इसके लिए हमने split कॉंगी और split मसर लिया है और जो इसकी रिशियो है वो 1 to 1 है और इसके लिए हमने 1 cup लिया है और अब हम इसे अच्छे से धोलेंगे और दाल के लिए पानी रख देंगे घरन होने के लिए और हमने ये दाल कुकर में नहीं बनाएंगे हम ये हम दाल क्छुली बनाएंगे और इसके लिए हमने 1 cup दाल लिया है और हम 6 cup पानी के डालेंगे अब अब हम इसे पानी को उबलने देंगे अ देखे हमारा पानी गरब हो चुक है अ भम इसमें दाल तरण देंगे और अब हम इसमें डाल रहे हैं जिंजर और ग्रीन चिपली का पेस्ट और थोड़ा सा अबने गालिक पेस्ट जाला है वैसे तो ये डाल बनानी बहुत ही सिंफल है घर घर पे ये हमारी डाल बनती है मैं आज अपने तरीके से शेयर करूँ आपके साथ में डाल बनानी तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक और हल्दी थोड़ी सी केकी मिर्च और थोड़ी सी हिंग डाली है और बस अब इससे हम ढग के रख देंगे जब तक कि हमारी ये डाल अच्छे से अपना जाए एक बार इसे हिला देंगे क्योंकि कई बार जब हम डाल डालते हैं इसमें तो वह नीचे जाके चिपक जाती है तो इसलिए हमने इसे एक पर अच्छे से हिला देना वैसे तो हम इसे बार-बार बीच-बीच में भी चेक करते रहेंगे और इसे 20-25 मिनिट लगेंगे बने में और यह देखें हमारी दाल बिल्टुल रेडी हो गया 25 मिनिट के बाद और यह डिपैंड करता है कई बार आपकी दाल पे भी कई बार हमारी दाल ऐसी आ जाती है जो गल्ले में थोड़ा जाला टाइम ले लेती है या कई दाले ऐसी है जो बहुत ही ज़ल दी गुल जाती है तो करता है आपकी दाल पे और अब हम इसे तड़का लगाने की तियारी शुरू करते है और अब हम दाल को लगाएंगे तड़का इसमें हमने 2-3 टेबल स्पून अफ ऑल जाला है और ऑल को हम गरब गुने वेंगे ऑल हमारा गरब हो चुक है और हम सबसे पहले इसमें डालने जीरा और अब हम इसमें डालेंगे गालेक चोटा चुटा चॉप किया हुआ और अब हम इसमें डाली लगाएंगे अनियर अनियन को हम अच्छे से ब्राउन होने देंगे तो कि इस साल में प्रॉपर भूने हुए अनियन बहुत ही ज्यादा यमी लगते हैं इस ही है तोड़े से हम नॉमल से तोड़े से डाब करेंगे हम अनियन को और हम इसमें डालने लगा है छोटा-छोटा छोटा चॉप किया हुआ जिंजर और साथी टमाटर और इसमें मैंने गिंते लिविती में डाल दूँ तोड़ी देंचे लिए हमें अच्छे से गल जाए हमारी कमाटर अच्छे से गल गए हम थोड़ी से खल्पी तोड़ी से खल्पी तोड़ी से किलेंच तोड़ा सा और पानी इसमें डालेंगे हमारी कमाटर पकी जाए जैसे कि अब देख सकते हो मसाले में ऑईल छोड़ दिया और अब हम इसमें आड़ करेंगे दाल और अब हम इसमें आड़ करेंगे थोड़ा सा जानिया और फड़ी से हमने आड़ किया इसमें कसूरी में थी और थोड़ी देखें हम इसे लगके रखते हैं और यह देखें हमारी ताल बिल्कुल बनके रेटी हो गई है खाने के लिए और अब हम इसे सौप करेंगे और आप भी इसी तरह से बनाके एक बार देखें पर वैसे तो सबका तरीका दाल बनाने का अलग अलग होता है और ताल एक ऐसी चीज है जो हर घर पे बनाई जाती है हफ्टे में एक या दो बार तो हम इसे जरूर बनाते हैं वीक में तो आप भी मेरी तरह से मेरी रेस्पी को फॉल्लो करके बनाके देखें बहुत ही यमी बनेंगी दाल मूह मसर की डाल की रेस्पी पसंद आई होगी। और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कोई और नई रस्पी के सार्थ सब तक के लिए थैंक यू और बाई